हेलो एव्रीवान विल्कम टो यूरोगों को फाइन करना है एंगल 1 2 3 4 5 6 7 8 19 11 और एंगल 12 सभी एंगल का सम कितना डिगरी होगा यही हम लोगों को बताना है अगर आप भी इंट्रेंस एक्जाम्स या कंप्टिटिव एक्जाम्स के तियारी करते हैं तो यह कोश्चन बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट होने वाला है आपके लिए क्योंकि इस तरह के कोश्चन ऐसे एक्जाम्स में आते हैं फ्रेंस यह कोश्चन देखने में तो बहुत ज़्यादा कॉंप्लिकेटेड है लेकिन मैं अभी आपको एक ऐसा ट्रिक बताऊंगा जिसके बाद सिर्फ औ अंदर आप यह कोश्चन को सॉल्व कर सकते हैं और सभी एंगल का सम कितना दिगरी होगा यह फाइंट कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं फ्रेंस यह जो फीगर है यह एक स्टार है और इस तरह का स्टार दो एक्विलेटरल ट्रेंगल के मिलने से ही फॉर्म होता है जै क्या सट मिलने से एबी सी और बीए ये दो ठेंगनल है लेकिन यह दोनों लोगर जब एक्विलेटरल होगा तभी इस तरह का फीगर फोर्म होगा इसका मतलब tätäब ये है के दोनों को पहले से पता है कि Equilateral triangle का तीनों एंगल 60 degree का होता है is तरह से एंगल A 60 degree का हुआ उसी तरह एंगल B एंगल C एंगल D Quindi एंगल F सब जो है 60 degree का हो जाएगा अब हम लोग इस छोटे वालेटाईंगल में देखते हैं तो इस छोटे triangle में हम लोग पाएंगे कि angle A तो 60 degree का हो गया तो angle 1 और angle 2 दोनों का sum कितना होगा तो हम लोग जानते हैं sum of all angles of a triangle equal 180 degree तो इस तरह से angle 1 plus angle 2 plus angle A equals 180 degree तो angle 1 plus angle 2 plus 60 degree equals 180 degree तो angle 1 plus angle 2 equals 180 minus 60 degree equals 120 degree ठीक है तो angle 1 और angle 2 का sum 120 degree होता है उसी तरह angle 3 angle 4 का भी sum 120 degree होता है अब आप सिधा क्या किजे count कर लिजे कितना ट्रेंगल एक दो तीन चार पांच छे छे ट्रेंगल है और सभी ट्रेंगल में इन दोनों angle का जोड 120 होगा तो 120 120 120 इसलिए हम लोग क्या करेंगे 120 को छे ट्रेंगल है तो 6 से multiply कर देंगे तो आजाएगा 720 तो 720 डिगरी होगा सभी एंगल का sum angle 1 से लिके angle 12 तक तो इसलिए सही answer होगा 720 डिगरी तो फ्रेंड्स ये आप हमेशा याद रखना के इस तरह का कभी भी without दोनों equilateral triangle के नहीं form हो सकता है दोनों ही ट्रेंगल जो होगा equilateral triangle होगा तभी इस तरह का figure form होगा फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दें और चानल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना बुलें ताकि आपको इसी तरह का useful और interesting वीडियो का notification मिलता रहे थांक्स वर वाचिंग्स